Hello friends, Madhvi Academy 2.0 पर आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको इस वीडियो कराऊंगी केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि क्लास टेंथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने इससे पहले फिजिक्स के अपलोड कर दिए फिर सोल्यूशन, इसलिए वो वीडियो बहुत लॉन्ग हो गया था, थर्टी फाइव मिनट, और ज़्यादा लॉन्ग वीडियो आप लोग देखते नहीं हैं। तो सोल्यूशन आपको अलग से करना है, चैनल पे अपलोड है सभी चैप्टर वाइज चैप्टर, ठीक है। केमिस्ट्री की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, फिजिक्स की, तो आप देख लीजिएगा वहाँ से। रासायनिक क्रिया किसे कहते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं इसे केमिकल रिएक्शन। जिन बच्चों का सिलेबस इंग्लिश में है तो आप बुक में देखेंगे तो ईजिली मिल जाएगा। जब एक या एक से अधिक पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाते हैं तो उसे बोलते हैं रासायनिक अपक्रिया। रासायनिक समीकरण यानी केमिकल इक्वेशन किसे कहते हैं। थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, योगात्मक अपक्रिया या संयोजन अपक्रिया। पेपर में दोनों में से कोई भी एक नाम मिले तो आपको यही करना है। योग का मतलब होता है जुड़ना, यानी इंग्लिश में बोलेंगे एडिशनल रिएक्शन। तो इसमें दो पदार्थ मिलके एक नया पदार्थ बनाते हैं, जैसे मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया ये, तो दो मिलकर एक बना रहे ना, ये एरो लगा हुआ यहाँ पे, तो ये कौन सी होगी, योगात्मक अपक्रिया होगी। पेपर में रिएक्शन दे देगा, आपसे पूछेगा कि ये कौन सी अपक्रिया है, ठीक है, कौन सी रिएक्शन है। तो जब भी दो पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाएं तो वो एडिशनल होती है, क्लियर। और बैलेंस करना भी सीख लो, मैं आपको बता चुकी हूँ इक्वेशन किस तरह से बैलेंस करते हैं। यहाँ पे ओ कितने हैं, दो हैं, यहाँ पे एक ही है, तो हम यहाँ पे टू लगा देंगे। तो ओ तो हमारे बैलेंस हो गए, अब एम जी भी यहाँ पे दो हो गए तो हम यहाँ पे दो लगा देंगे। इस तरह से बैलेंस, ठीक है, आपको पेपर में दे देता है और बैलेंस करने के लिए बोलता है, ये भी आपको आना चाहिए। और यहाँ से एक क्वेश्चन और तैयार हो रहा है कि जो भाग लेते हैं पदार्थ, इन्हें बोलते हैं अभिकारक यानी रिएक्टेंट, और जो बनता है उसे बोलते हैं उत्पाद यानी प्रोडक्ट, ठीक है। भाग लेने वाले पदार्थों को अभिकारक कहते हैं और बनने वाले को उत्पाद कहते हैं। ये हो गया। उसके बाद वियोजन, डिकम्पोजिशन, ऊष्मीय वियोजन, विद्युत अपघटन, इसमें इसे बोलते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन, ठीक है, इसको इलेक्ट्रोलाइसिस बोलते हैं। इसमें एक पदार्थ दो या दो से अधिक भागों में टूट जाता है। चैनल पे अपलोड है, अच्छे से देख लीजिएगा विद एग्जाम्पल। इन सभी के आपको एग्जाम्पल जरूर करने हैं, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, सभी के एग्जाम्पल करने हैं, ठीक है। विस्थापन अपक्रिया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसमें एक पदार्थ का विस्थापन हो जाता है। जैसे मैंने आयरन ले लिया, ये कॉपर सल्फेट ले लिया, तो यहाँ पे F E S O four से क्या करके ये हो गया, ये कॉपर अलग निकल जाएगा, ठीक है। तो ये होता है विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। और डबल डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, इसमें दोनों पदार्थ क्रिया कर लें, जैसे कि N A two S O four B plus barium chloride, आप चैनल पे देखेंगे तो मिल जाएगा। तो B A S O four बन जाएगा और एन ए से ये वाला क्रिया कर लेगा, ठीक है, तो एन ए सी एल बन जाएगा। तो दोनों तरफ अगर हो रहा है ना, एक इससे एक इससे करे, तब वो होता है डबल डिस्प्लेसमेंट। आप अच्छे से सोल्यूशन में देखिए, समझ में आ जाएगा। यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट में बता रही हूँ, ठीक है। और इसका हिंदी में एक नाम और होता है अवक्षेपण। आ चुका है पेपर में, लास्ट ईयर आया था, बच्चे कंफ्यूज हो गए तो छोड़ के आ गए थे क्वेश्चन। अवक्षेपण, अवक्षेप बनता है ना यहाँ पे बेरियम सल्फेट का, इस तरह से नीचे, तो अवक्षेपण भी इसका नाम है, वो लिख लीजिएगा, मैंने सोल्यूशन में तो करवा रखा है।
ऑक्सीकरण या उपचयन, यानी इस, इसे इंग्लिश में बोलेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन, इंपॉर्टेंट है ये। अपचयन अपक्रिया, रिडक्शन, ये रेडॉक्स है। रेडॉक्स क्या होती है, इसमें ऑक्सीकरण भी और अपचयन भी, दोनों एक साथ होते तो वो रेडॉक्स बन जाता है। ऊष्मा क्षेपी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, इस तरह से ये मिसप्रिंट है यहाँ पे, ठीक है। एक्सोथर्मिक और ऊष्मा शोषी क्या होती है, एंडोथर्मिक। इसमें जो होती है हीट रिलीज होती है, इसमें हीट को एब्जॉर्ब किया जाता है एंडोथर्मिक में, ठीक है। ये हो गया, ये सब मैंने करा दिया स्टेप बाय स्टेप। संक्षारण, कोरोजन क्या होता है, इसमें क्या होता है, जब कोई धातु अपने आसपास ऑक्सीजन से क्रिया कर लेती है, ठीक है, तो उसमें जंग लग जाता है, वही कहलाता है संक्षारण। लोहे पर जंग लगना, चांदी के ऊपर काली पर जमना, ठीक है, इस तरह से आपको करना है। इसको दूर करने के उपाय आते हैं, जैसे कि ग्रीस लगाकर पेंट करके कर सकते हैं आप। ये विकृत गंधता है, इस तरह से लिखा जाता है, रैंसिडिटी, ठीक है, अच्छे से मैंने करवा रखी, ये करना है। जंग का सूत्र आता है F E two O three X H two O, ठीक है। पेपर सॉल्यूशन मैंने करवाया था प्री बोर्ड वाले में। और रस्ट का फॉर्मूला अगर पूछा जाए तो आप ये लिखेंगे एफ ई टू, ऑक्सीजन आएगा ना, ट्रिक से यार मैंने बताया तो ऑक्सीजन मिलेगा आपको उसमें, एक्स एच टू ओ, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट है। उसके बाद रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए। संतुलित करना मैं आपको अच्छे से करवा करवा दिया मैंने चैनल पे, तो कर लीजिएगा। अभी मैंने आपको सिखाया भी था किस तरह से आपको करना है, जैसे कि इस तरह से कोई भी रिएक्शन मिलती है एच टू, तो यहाँ पे एच दो है तो ये भी अनबैलेंस है और यहाँ पे भी दो है, वो यहाँ पे टू है, यहाँ पे एक ही है, तो ये अनबैलेंस होगी ना, तो इसको बैलेंस करवाता है वो। एग्जाम दे देगा दो और बोल देगा कि इसको बैलेंस कीजिए यानी संतुलित कीजिए। तो हम ऐसा क्या करें कि ये दोनों साइड इक्वल हो जाए, तो यहाँ पे ओ टू है, तो यही ट्रिक मैंने करवाई है कि जितने की कमी उतनी आपको ले लेनी है। यहाँ पे टू ले लेंगे हम, अब वो तो बैलेंस हो गए तो टू टू जा फोर, तो यहाँ पे भी टू कर देंगे। अलग से अपलोड है, वहाँ पे देख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। लेसन टू, अम्ल क्षार लवण, एसिड बेस एंड सॉल्ट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अम्ल की पहचान, जिसमें एच मिलता है वो एसिड होता है, जिसमें ओ एच आए आयन आए वो क्या होता है, क्षार होता है, यानी बेस होता है। एग्जाम्पल में पूछ लेता है, जैसे एच सी एल हो गया, अम्ल बहुत इंपॉर्टेंट है, H C L H two S O four, sulphuric अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक अम्ल, ये तीन प्रबल अम्ल कहे जाते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड बोलते हैं इसे। अम्ल कहते कैसे, स्वाद में खट्टे होते हैं ये, ठीक है। इनके एग्जाम्पल, क्षार में ओ एच आयन पाया जाता है, इस तरह से आप लिख देंगे, मैंने सब कुछ करवा रखा है। और पहचानेंगे कैसे, इसमें ओ एच आए वो क्षार होता है यानी बेस, जिसमें एच आयन मिले वो होता है अम्ल। तो एक पूछा जाता है जैसे एसिटिक अम्ल होता है ये, इसमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि एच भी आ रहा ओ एच भी आ रहा है। तो ये देखो एसिटेट में इतना अलग कहा जाता है ना, केवल एच आता ही है, तो ये होता है अम्ल, ठीक है। इस पर आप क्षार नहीं करेंगे। और इसमें ये भी पूछा जाता है कि एसिटिक अम्ल में हाइड्रोजन कितने हैं, तो बच्चे तीन और एक गिन के चार कर देते हैं, ऐसा नहीं करना है आपको, ये अलग हो जाता है इतना, केवल एच यहाँ पे जुड़ा था, तो एच यहाँ पे एक है, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्ट जो भी बता रही हूँ आपको याद रखने हैं। हाइड्रोजन कितने यहाँ पे एक मानेंगे आप, पूछा जाए ना कितने हाइड्रोजन की संख्या, तो एक। और एसिटिक अम्ल क्षार नहीं है, ठीक है, पहचानने में अगर आए। और आईपीएसी नाम मैंने अच्छे से करवा दिया, आपको अच्छे से करने हैं। सूचक इंडिकेटर भी आपको करवा चुकी हूँ मैं, ये कलर बताते हैं अम्ल में कैसा होता है, क्षार में, सभी में अलग अलग। पीएच स्केल, पीएच पैमाना क्या होता है, ये एक, एक, एक तरह से यहाँ पे इसे सोरेनसन ने बनाया था। फोर्टीन तक मार्क्स होते हैं इसमें, जीरो से सेवन पे न्यूट्रल होता है, उदासीन होता है। सात से ज़्यादा अगर नंबर मिलेगा तो वो क्या कहेंगे उस क्षार, ठीक है, और सात से कम होता है तो अम्ल, ये पहचानना होता है। अच्छे से मैंने करवा रखा है, कर लीजिएगा। उदासीनीकरण अभिक्रिया, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, इसमें क्या होता है, अम्ल और क्षार से मिलकर क्या बनता है, लवण बनता है, वही कहलाती है उदासीनीकरण। एक हमने अम्ल ले लिया, एक क्षार ले लिया, इसमें ओ एच, इससे लवण बन जाएगा एन ए सी एल और पानी बाहर, तो यही होता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। अच्छे से करवा दिया मैंने, वहाँ पे कर लीजिएगा। मोस्ट इम्पोर्टेंट जो ये मैंने लिए हैं लास्ट में, इसमें से हंड्रेड परसेंट आपको एक जरूर मिलेगा, रिएक्शन में से मिलेगा, जितने भी लेके आई हूँ सारे इंपॉर्टेंट है। वॉशिंग सोडा, इसका केमिकल नेम, फार्मूला और मेथड बनाने का क्या है और यूज अच्छे से आपको करने हैं। इसमें से डेफिनेटली मिलेगा एमसीक्यू फॉर्म में या फिर अलग से पूछ लेगा, ठीक है। बेकिंग सोडा सेम इस तरह से आपको इसका करना है, N A S C O three होता है ना, सोडियम बाई कार्बोनेट, और इसका होता है N A two C O three ten H two O, ठीक है। नाम हिंदी में बोलेंगे सोडियम कार्बोनेट, इसको बोलते हैं सोडियम बाई कार्बोनेट। बाकी मेथड और आप उपयोग वहाँ से कर लीजिएगा। कपड़े धोने में, प्रयोगशाला में अपकर्मक के रूप में ये आप सभी में डाल सकते हैं, इसका खाने बनाने में, प्रयोगशाला में अपकर्मक के रूप में, ठीक है, इस तरह से कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट है ये, पीओपी लास्ट ईयर भी आता है, पास्ट ऑफ पेरिस, इसका नाम और फार्मूला सी एस ओ फोर होता है ना, चैनल पे अपलोड अलग से कर लीजिएगा, one by two H two O, calcium hemihydrate. और इसका उपयोग मूर्तियाँ बनाने में, खिलौने बनाने में, प्लास्टर चढ़ाने में बहुत सारे हैं। और इन चारों में से आपको डेफिनेटली एक आएगा ब्रंजक चूर्ण, ब्लीचिंग पाउडर इसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। इसका फार्मूला होता है C A O C L two, यानी कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड, ठीक है। ये फूलों का रंग उड़ा देता है, कपड़ों का रंग उड़ा देता है, ये आप अच्छे से याद रखना। और एक उपयोग कॉमन है प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, ठीक है, अच्छे से करना। लेसन थ्री आ गया, मेटल नॉन मेटल, ये भी मैंने करवा दिया है।
एक्टिविटी सीरीज, सक्रियता श्रेणी अच्छे से करनी है। मिनरल्स, ओर्स, मैट्रिक्स किसे कहते हैं, धातुकर्म, ये आपको शॉर्ट में भी आपको दिखा दूंगी। इनकी डेफिनेशंस आती हैं, भर्जन, प्रगलन, गालक, धातुमल, एलॉय, मिश्र धातु। कॉपर के दो अयस्क बहुत पूछे जाते हैं, ओर्स ऑफ कॉपर, एल्यूमिनियम, ये आपको अभी दिखा दूंगी मैं, ठीक है। ये है फ्लोटेशन मेथड, ठीक है, फ्लोटेशन मेथड। और इससे सल्फाइड अयस्क की अशुद्धियाँ दूर होती हैं। अभी आपको शॉर्ट में समझा दूंगी। ये वाला मैंने आपको ऐसे करवा रखा है संतुलित करना अच्छे से, जैसे ये बैलेंस नहीं है। अब यहाँ पे देखें वी ए वी ए एक है तो ठीक है, S O four S O four एक है तो ठीक है। यहाँ पे एच कितने, दो हैं और सी एल यहाँ पे दो हैं, यहाँ पे एक ही है तो ये अनबैलेंस है। तो इसको बैलेंस करने के लिए हम क्या करें कि दो हो जाए यहाँ पे, तो हम टू लगा देंगे, इस तरह से ये बैलेंस होगी। सिंपल है, बहुत करवा रखा है मैंने, देख लीजिएगा, ठीक है। खनिज और अयस्क में अंतर बहुत आता है, डिफरेंस मिनरल्स और ओर्स में, ठीक है। और निस्तापन, भर्जन, ये भी इंपॉर्टेंट है। खनिज क्या होते हैं, जो प्राकृतिक पदार्थ हैं, नेचुरल जैसे जिस रूप में पाए जाते हैं, ठीक है, वो खनिज कहलाते हैं। उसके बाद अयस्क क्या होते हैं, किसी भी धातु को लाभप्रद ढंग से सुविधापूर्वक कम खर्च में जब प्राप्त करते हैं वो अयस्क कहलाता है। जैसे खनिज हमें जिस रूप में मिले, ठीक है, उसको हमने धुलवाया, उससे अच्छे से साफ किया पहले, फिर उसके बाद अलग अलग मेथड के थ्रू उसमें से शुद्ध अयस्क जो बनता है वो उसका कहलाता है अयस्क, ठीक है। अगर आपने जैसे पृथ्वी को खोदा, मिट्टी को खोदने के बाद जो जिस रूप में जैसा मिला वो खनिज बन गया, उससे आपने जो धातु प्राप्त की, ठीक है, कम खर्चे में, वो उसका अयस्क बन जाता है, ठीक है। नेचुरल जो होते हैं वो खनिज होते हैं, जिस रूप में जैसे मिलते हैं। ये मिश्र धातु आपको अच्छे से करनी है, इसमें एग्जाम्पल बहुत पूछे जाते हैं, पीतल और कांसा, ठीक है, ये अच्छे से करना है। इसमें परसेंट भी पूछ लेता है कितना कितना होता है। Ores of copper, copper pyrite आपको अच्छे से याद रखना है, कॉपर के दो S, copper pyrite C U F E S two और कैल्कोसाइट या फिर copper glance C U two S, और बॉक्साइट और क्रायोलाइट ये एल्यूमिनियम के दो एस के इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कॉपर के बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, अच्छे से रखना, फॉर्मूले पूछ ले तो आपको नाम भी पता होना चाहिए इसको क्या कहते हैं और फॉर्मूला भी। ये फैन प्लवन प्रक्रम है, फ्लोटेशन मेथड, इसको आपको अच्छे से कर लेना है, आ जाता है ये। इसमें सल्फाइड एस की अशुद्धियाँ दूर होती हैं जिनमें ये एस पाया जाता है, ठीक है। इसको मैं आपको डायग्राम में दिखा दूँ किस तरीके से क्या करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको पूरा याद हो जाएगा। इसमें इस तरीके से एक टैंक होता है, उसमें वाटर फिल कर देते हैं, इसमें चीड़ का तेल मिला लेते हैं और ऊपर से यहाँ पे एयर, यहाँ से एयर आ जाती है, ये बबल्स बनने लगते हैं, ठीक है। ये चीड़ का तेल है यहाँ पे और पानी है। और इसके बाद जो अयस्क होता है ना वो झाग के रूप में, इसीलिए इसको झाग प्लवन विधि भी कहते हैं। तो झाग के रूप में यहाँ पे अयस्क इकट्ठा हो जाता है, तो यहाँ पे शुद्ध मिल जाता है। और जो अशुद्धियाँ होती हैं, इम्प्योरिटीज होती हैं जो, वो नीचे बैठ जाती हैं यहाँ पे, ठीक है।
ये वाली। और यहाँ पे शुद्ध आपको झाग और अयस्क मिल जाएगा ऊपर, ठीक है। यही आपको थ्योरी में लिखना होता है। अपनी लैंग्वेज आप कर दीजिएगा। सबसे पहले अयस्क को टैंक में डालते हैं, उसमें पानी भरा होता है, उस पर चीड़ का तेल मिलाते हैं, ठीक है। उसके बाद वायु प्रवाहित करते हैं और जो झाग में, झाग के साथ अयस्क ऊपर इकट्ठा हो जाता है, अशुद्धियाँ नीचे बैठ जाती हैं। इस तरह से आप लिख लेंगे। इसके बाद आपको ये सारी डेफिनेशन कर लेनी, छोटी छोटी सी डेफिनेशन है, स्थापन, भर्जन, रोस्टिंग बोलते हैं, प्रगलन, स्मेल्टिंग, गाल तथा धातुमल, अच्छे से इनकी डेफिनेशन कर लीजिएगा। सक्रियता श्रेणी, एक्टिविटी सीरीज इंपॉर्टेंट है, ये अच्छे से करनी है आपको, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, सक्रियता श्रेणी क्या कहते हैं, इसमें घटते हुए क्रम में रखा जाता है। जो सबसे अभिक्रियाशील जिसकी अधिक होती है वो सबसे पहले लेते हैं, जैसे पोटेशियम सबसे ऊपर आता है, ठीक है। गोल्ड, प्लेटिनम ये सबसे नीचे होते हैं, ए यू होता है गोल्ड, ये सबसे न्यून क्रियाशील होते हैं। इस तरह से आपको जो सीरीज मिलेगी वही कहलाती है एक्टिविटी सीरीज। सबसे ज़्यादा अपक्रियाशील जो पूछा जाए वो पोटेशियम है, सबसे कम प्लेटिनम है। मिनरल्स ओर्स ये मैंने आपको बता ही दिए हैं अच्छे से, ये कर लीजिएगा। लेसन फोर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आई यू पी एस सी आपको अच्छे से करनी है। आई यू पी एस सी इसके तीन चार वीडियो मैंने अपलोड कर रखे हैं, टेस्ट भी लिया, उसमें आपको देखना है, पहले सीखना है आई यू पी एस सी किस तरह से, क्योंकि ट्वेल्थ में भी बहुत ज़्यादा इसमें से क्वेश्चन आते हैं और ये इंपॉर्टेंट है। अभी आप नहीं सीखेंगे तो ट्वेल्थ में बिल्कुल समझ में नहीं आएगी, क्योंकि अभी ईजी, जब आपको बेस क्लियर नहीं होगा तो आप इंटर में कैसे बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे, तो अच्छे से आपको करनी है ये। कार्बन की बैलेंस बहुत पूछी जाती है, फोर होती है, इसी पे पूरा बेस है। हाइड्रोकार्बन जो तो हाइड्रोकार्बन से मिलकर बनते हैं हाइड्रोकार्बन कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, ठीक है। समजातीय श्रेणी, होमोलोगस सीरीज, अच्छे से आपको अभी दिखा दूंगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस इसमें सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड, ठीक है, दोनों अच्छे से करने हैं इसके हाइड्रोकार्बन डिफरेंस, ये इसी के टाइप है, ये भी आपको दिखा दूंगी। साबुनीकरण, एस्टीकरण, ये मैंने सब करवा रखा है। बहुलकीकरण, इसमें पॉलीथीन बनती है, ये सारी आपको करनी है। प्रस्थापन अभिक्रिया, फर्मेंटेशन, हाइड्रोजनीकरण, ये सब एग्जाम्पल के थ्रू आपको करना। साबुनीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है, करवा रखी है मैंने, कर लीजिएगा। आई यू पी एस सी, यहाँ पे मैंने पूरा नाम लिखा, पर इसके रिलेटेड आपको क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से करने हैं। उसमें आपको फंक्शनल ग्रुप भी पता चल जाएगा, जैसे ओ एच किसका ग्रुप है, अल्कोहल का है, साउंड कौन सा आता है, ये अच्छे से देखना है, ठीक है। International Union of Pure and Applied Chemistry है, इसका फुल नेम है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। एथेनॉल, ये आई पी ए सी नाम है, वैसे एथिल अल्कोहल होता है ना, C two H five O H, एथे मतलब दो हो गया, इस पर नॉल आता है तो एथेनॉल। ट्रिक से करवा रखा है मैंने, देख लीजिएगा, नहीं मिले तो बता देना, मैं लिंक शेयर कर दूंगी, ठीक है, आई पी ए सी का। उसके बाद निम्नलिखित समीकरण को पूरा करना है, मतलब आपको मिलेंगी रिएक्शंस, आपको कंप्लीट करना भी दिखाऊंगी, फिर आप कैसे प्राप्त करोगे ये भी आपको दिखा देती हूँ, ठीक है।
लेसन फाइव, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। इसमें बस मेंडलीफ का आवर्त नियम और आधुनिक आवर्त नियम बहुत पूछा जाता है, पीरियोडिक लॉ, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। विकर्ण संबंध और संक्रमण तत्व, डी ब्लॉक के तत्वों को बोलते हैं। इसमें से ज़्यादा कुछ नहीं आता, बस यही करना है। इनके गुण दोष क्या हैं, चार पांच क्वेश्चन। फोर्थ चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हाइड्रोकार्बन, इसमें हाइड्रोजन कार्बन मिलती है, जैसे सी एच फोर है, हाइड्रोजन भी है और कार्बन भी है, तो ये क्या हो गया, हाइड्रोकार्बन हो गया। इसमें अंतर आपको बता दूं, ये इस टाइप से आपको कंप्लीट करने को मिलता है। जैसे ये दे देगा आपको, इधर इसका पूछता है तो आप कैसे प्राप्त करोगे, ये सब आप रिएक्शन करोगे तो आपको आ जाएगा। ये मैं आपको करवा चुकी हूँ पहले से ही। इसकी रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा, ये सोडियम एसिटेट बन गया और पानी हो गया, ठीक है। ये इससे क्रिया करके इससे एन ए और एच टू निकल गया। ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये लास्ट ईयर आया था, किस तरह से आपको कंप्लीट करना है, ये करवा चुकी हूँ मैं। उसके बाद जो क्वेश्चन था ना कैसे प्राप्त करोगे, तो इस तरह से आपको दे देगा, मेथेन से नाइट्रोमेथेन, एथिलीन से एथीन। ये मैं आपको अलग से करवा चुकी हूँ, फिर से आपको करवा दूँगी कुछ, ठीक है, सारी इंपॉर्टेंट वगैरह। वैसे सारी इंपॉर्टेंट है, पर बच्चों को ना फॉर्मूले याद नहीं होते हैं, इसलिए वो कहते हैं मैम वही बता दो जो एग्जाम में आए, ठीक है। तो आपको फॉर्मूले, केमिस्ट्री क्या फॉर्मूले मांगते हैं, अगर आपको फॉर्मूले अच्छे से याद हैं तो केमिस्ट्री आपकी एकदम से फेवरेट सब्जेक्ट बन जाएगा। एसिटिक अम्ल है, जैसे C H three C double O H, इससे मेथेन बनवा रहा है, सी एच फोर बनवा रहा है, ये मेथेन को मास गैस कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है ये। तो इस तरह से आता है कैसे प्राप्त करोगे, ठीक है। ये अंतर बहुत इंपॉर्टेंट है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और अनसैचुरेटेड, ठीक है, अच्छे से आपको करना है, बहुत बार आया पेपर में। ये मैं आपको प्री बोर्ड सॉल्यूशन में करवा चुकी हूँ वैसे तो। ये किडबन है, फर्मेंटेशन इंपॉर्टेंट है ये। ये सीरीज करनी है आपको होमोलोगस सीरीज, ठीक है, सजातीय श्रेणी इंपॉर्टेंट है ये। एल्किन पूरी फैमिलीज में है, C N H two N plus two, methane, ethane, A का साउंड इसमें एन का साउंड आएगा, ठीक है। एल्किन एल्काइन इसमें नहीं आते, एल्किन आते हैं। जब आप आई पी एस सी वाला चैप्टर करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आवर्त नियम मेंडलीफ का और आधुनिक आवर्त नियम, पीरियोडिक लॉ, ठीक है, और ये मॉडर्न वाला हो जाएगा। तो इसमें से ये पूछता है कि इसमें क्या है और इसमें क्या है। तो इसमें पहला जो आवर्त नियम है वो क्या है, भौतिक व रासायनिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं, ठीक है, एटॉमिक नंबर, ठीक है इसके। जबकि जो मॉडर्न वाला है इसमें क्या होता है, परमाणु क्रमांक, इसके आवर्ती फलन होते हैं। तो आपको ध्यान रखना कि आधुनिक आवर्त नियम में परमाणु क्रमांक आधार माना गया है और जो आवर्त नियम है उसमें परमाणु भार माना गया है, ठीक है। आधुनिक में परमाणु क्रमांक और आवर्त नियम आपका परमाणु भार हो जाएगा। दोनों को अच्छे से याद रखना है आपको।
इनके गुण और दोष और देख लो, प्रॉपर्टीज। गुण क्या है? परमाणु द्रव्यमान में संशोधन किया गया, नए तत्वों की खोज हुई। दोष में आप लिखेंगे हाइड्रोजन के स्थान का नियत ना होना, मतलब हाइड्रोजन का स्थान उन्होंने फिक्स नहीं किया था, समस्थानिकों को स्थान निश्चित नहीं था, समस्थानिकों को जगह नहीं थी, जैसे one H one, one H two, one H three जो होते हैं ना, इनको जगह नहीं मिली। और भारी तत्वों को हल्के तत्वों से पहले रख दिया, ये इसका दोष था। तो इसी तरह आप इसको बना के लिख देंगे, ज़्यादा नहीं आता आपको, बस शॉर्ट में इतना कर लीजिए। विकर्ण संबंध ये इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादा आता है इसमें से। आवर्त सारणी के दूसरे आवर्त और तीसरे आवर्त के विकर्ण तत्व गुणों में समानता रखते हैं, मतलब दूसरा तीसरे से मिलता है। जैसे लिथियम किससे मिलेगा? मैग्नीशियम से, बेरिलियम एल्यूमिनियम से और बोरोन सिलिकॉन से। तो पेपर में आता है एमसीक्यू फॉर्म में अगर पूछेगा तो लिथियम किससे करता है? तो मैग्नीशियम से, बेरिलियम एल्यूमिनियम से और बोरोन सिलिकॉन से। ये ज़्यादा आता है एमसीक्यू फॉर्म में, और शॉर्ट में ऐसा है तो आप लिख दीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से पूरा हो जाता है ये। तो इसमें से आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस ये क्वेश्चन और विकर्ण संबंध। संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? डी ब्लॉक के तत्वों को बोला जाता है। तो ये हो गया पूरा केमिस्ट्री का। इसके बाद आपको बायोलॉजी का मिलेगा। जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि जो आप 20 मिनट में देख रहे हैं उसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो बस आपको शेयर करना है ग्रुप में, और मॉडल पेपर से मैं आपको करवा ही रही हूँ, देख लीजिएगा। Thank you so much.